सब्स्क्राइब कीजिए में क्लासेज चैनल को और बेल आइकान दबाईए लेटेस्ट अपडेट के नहीं हेलो फ्रंट्स आप देखरे हैं में क्लासेज चैनल में स्वागत है चलिए हम बात करते हैं बाइंडरी ऑपरेशन इक इंपरेंट टॉपिक्स होता है अपका क्लास 12 में भी है और हाईयर क्लासेज में मौडल अल्जेब्रा में ग्रूप और रिंग में इसका जरूत पड़ता है चलिए स्टार्ट करते हैं बाइंडरी ऑपरेशन क्या होता है सबसे पहले हम लोग इसका डिफ्रेशन देख रहे हैं मैं डिफ्रेशन बता रहा हूं अगर डिफ्रेशन नहीं समझना आए तो एक जामपल से आपको यह पूरा क्लियर हो जाएग अगर बाइंडरी ऑपरे तो देखिए एस भी यह नॉन एम्टी सेट यह फ्रंक्शन f from s cross s to s is called यह binary operation on set s अब देखिए इसको एक एक जामपल से समझे तक यह definition समझे में आजाएगा एक जामपल में ले रहा हूं एक नॉन एम्टी सेट लेना है s भी यह नॉन एम्टी सेट तो नॉन एम्टी सेट म और मानस वन अब यहाँ पर एक function define करना है s cross s में तो यह दो सेट s का Cartagen product बना लेजे सेट s का Cartagen product मैं बना रहा हूं 1-1 और फिर से s को देखना है 1-1 अब यहाँ पर Cartagen product बना रहा हूं तो 1-1 का एक पेर बन जाएगा दूसरा प्यार 1-1 का बन रहा है तीसरा प्यार 1-1 का ब लाश्ट फियर बन रहा है मानस वन मानस वन और यह मानस वन एक लाश्ट प्यार तो s cross s में चार इलिमेंट हो गिया अब क्या करना है अब को एक function define करना है s cross s से s में अगला देर देजे इस s cross s जो set बन रहा है इस set से अब s set में कोई function defined हो जाए that function is set to be binary operation आप देखें मैं यहां बन सुझा रहा हूं उसको सबोच कीजिए यह s cross s एक set है और यह set s है s cross s का element में लिखना हो यहां पर set s का भी element में लिखना हो all है और minus all और s cross s से s में एक function define करना है सबोच करते हैं यह function if है तो कैसे define करते हैं एक Eastern is total rule जिसके इसके साथ एसको में मोग सबनाजा करते हैं ऑन वन वन इस दोनों का जो product हो गए उसके साथ आप इसकोhur ऐसा चेट कीजिये तो ये फी signalना का ्रोडेक्ट होहा रहा है one यह बीड़न के साथ ही ये थोनों का हो रहा है ऐं तह 맞아 27 ये दोनों का वुरुत का रहा है और ये, क्वित करा है मानस बराते हैं कि इस इस element को कहां से associate करना है कैसे associate करना है ये दोनों का जो product होगा आटर पेर में उसी element के साथ associate करना है तो इस rule से इसका सारा element associate हो गया और unique element के साथ associate हो गया इसे लिए ये function हो जाएगा, function का definition है एक set से दूसरे set में अगर किसी rule के द्वारा इसका सारा element associate हो जाए unique element के साथ हो then that rule is set to be function from this set to this set तो यहाँ पर यह condition satisfy हो रहा है इसका सारा element associate हो रहा है और unique element के साथ associate हो रहा है तो इसलिए यह function हो गया और यह जो function है वो क्या हो गया s cross s से s set में function defined हुआ है तो इसी function f को हम लोग क्या कहेंगे binary operation कहते है binary operation अब देखिए इसको हम लोग लिखते कैसे यह f को function से हम लोग binary operation को function से define किये है तो अब लिखते कैसे हैं उसके बारे बिज़रा समझे अब यहां देखिए अगर किसे set a से a से b में अगर कोई function defined है और अगर x एक element है तो इसका image अगर y आ रहा है x y के साथ associate हो रहा है तो हम लोग लिखते है f image of x is equal to y अगर x y के साथ associate हो रहा है तो f image of x equal to y तो यहां पर ग्यांदो यह जो element लिए हुए है इसका image 1 हो जाएगा तो यहां लिखेंगे उस case के लिए f of 1 1 is equal to 1 यह 1 1 का image हो गया 1 फिर 1-1 का image क्या हो गया 1-1 का image आ रहा है यह 1-1 का image को लिखते है 1 f 1 लिखते है 1 f 1 लिखते है 1 f 1 is equal to 1 यहां पर f ना लगा करके यह जो ordered pair का element तो उसके बीच में यह function f लगाते है अब इसमें देखिए अगर इसमें लगाना हो तो 1 f minus 1 is equal to हो जाएगा minus 1 तो यहां पर f एक function हो गया जो इस pair में लगा और इस pair में लगकर के इसका result बता रहा है 1 और actually यह result है क्या यह actually multiplication है यहां पर 1 और 1 को multiply करके लिखा दिया है यहां 1 और minus 1 को multiply करके लिखा दिया है तो आप इसको f जो function दे रहे है है एक function हो गया function को यह हम लोग कर रहे है एस cross s से s set में यह function defined होना चाहिए तो function को f से not denote करके आप लोग यह multiplication से denote कर रहे है आनि कि यह जो है वह एक function f के बतले multiplication लिख रहे है है s cross s से s में defined है यह multiplication होग यह multiplication है तो यहां पर f ना लिख करके उसकी जगा multiplication लिख रहे है तो 1 into 1 is equal to 1 actually यह function ही है इस function को हम दो denote कर रहे है multiplication से और यह दो element के बीच में लग रहा है तो 2 element के बीच में अगर multiplication लग रहा है तो यह 1 के ब्रावर आप यहां पर भी आगर हम लोग लिख करके multiplication लिखें तो इसका result क्या रहा है अब जहां ध्यां दीजिएगा तो यह जो function होता है function f s cross s से s set में जो function होता है जिसको हम लोग binary operation करते हैं तो यह function अगर ordered pair में लगता है दो element के बीच में यह लग रहा है तो उसका result है वह वी s का ही member है तो यहां पर आप देखेगा s cross s का element लेना है उसके बीच में हम लोग binary operation लगाएंगे और binary operation लगाने के बाद जो result आएगा वह भी s का member होगे तो आप इसको इस तरीके से समझेए कि s को instant है one minus one इसका आप कोई भी दो element ले दीजिए चाहे वो same element ही repeat क्यों ना करते है one और one ही क्यों ना ले ले इसके बीच में एक operation लगाते हैं यह operation लगाने के बाद इसका जो result आएगा वो भी इसका ही member आना चाहिए then this operation is called binary operation तो जो result है वो निस्ट आप यह जहां देजे जो result है वो unique होना चाहिए और साथ में वो किसका member होना चाहिए इसका ही member होना चाहिए माल लिजे वन और मानस वन हम लोग दूलेंगे वन और मानस वन के बीच में हम लोग multiplication लगाए और इसका जो result आया वो minus 1 आया तो यह जो दोनों दो element लिए और उसके बीच में हम लोग यह binary operation लगाए यह operation लगाने के बाद result भी इसी का मेंबर होना चाहिए और साथ में यह result unique होना चाहिए तब इस operation को हम लोग कहेंगे binary operation तो आप यह कह सकते हैं कि binary operation एक ऐसा operation है जो set के किसी भी दो element के बीच में लगाने के बाद उसका जो result है वो unique होना चाहिए और उस set S का मेंबर होना चाहिए तब उसको हम लोग binary operation कहेंगे आप इसको एक example से दुसरे example से में समझ जैसे मैं set N ले रहा हूँ, natural number का set 1, 2, 3, 4, 5, dot, dot, कोई भी नमबर है, natural number यहाँ पर, आप हम लोग सारा natural number का set ले लिए हैं, आप यहाँ पर इसका कोई भी दो element के बीच में आप प्लस लगा दीजिए, कोई भी दो element ले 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 जिए, कोई भी दो natural number ले ले जिए, तो उसक प्लस जो है, वो binary operation हो जाए, तो binary operation के लिए ज़रूरी है, कि अगर set S कोई है, तो इसमें binary operation जो है, वो मान लीजिए, binary operation को हम लोग denote करते हैं, star से, यह, ओ से denote करते हैं, इस तरीके से भी denote करते हैं, plus बीच में लिख देते हैं, या multiplication लिख करके गेर दीजिए, या फिर dot से भ सिंबॉल है binary operation का, ऐसे चार basic symbol जो use करते हैं हम लोग, ये plus, multiplication, minus, division, ये ये चार है, ये भी binary operation होता है, कुछ set में, सभी set में ये नहीं है, लेकिन कुछ set में है, तो मैं बता हूँगा क्यों नहीं है, और कैसे है, उसके बारे मैं बात करूंगा अगी, लेकिन ये चार basic binary operation है, चार basic symbol है, binary operation को denote करने का, इसके आलावा binary operation को ये सरी symbol से भी denote करते हैं, तो binary operation ये बारे माँ समझे ऐसे, कि S कोई set लई है, और इसका कोई भी दो element लई है, A और B इसका कोई भी दो element लई है, और उसके बीच में हम लोग एक operation लगाते हैं, इस दो element के बीच में, अगर ये element भ स्टार इस ये binary operation, स्टार से भी मैं binary operation को denote करते हैं, तो ध्याद दीजेगा, यही main चीज है, कि S का कोई भी दो element लई है, और उसके बीच में आप ये symbol लगा देजे, ये operation लगाए, और ये operation लगाने के बाद इसका result unique होना चाहिए, और साथ में S का ही number होना चाहिए, तब हम इस symbol को, इस operation को कहेंगे binary operation, तो आप यहाँ देखिए, कोई भी दो number लेते हैं, कोई भी दो natural number लेते हैं, ये और भी दो natural number लेते हैं, आप दोनों के बीच में plus लगा दीजे, तो दो natural number का संभी एक natural number लेता है, और ये वह unique आता है, तो ये list of group से end का member होगा, इसका मतलब plus easier binary operation, plus जो है, वो एक binary operation होगी, लेकिन आप देखिए, ये जो है a, b, वो किसी के लिए भी होना चाहिए, for all a, b, launch to end, यहाँ पर जो a और b ले रहे हैं, वो for all a, b, launch to end, कोई भी दो member आप लेते हैं, इस set का, तो उसके बीच में plus लगाने के बाद इसका result उसी में आना चाहिए, प्लस को हम लोग binary operation के लिए, लेकिन क्या यही minus के लिए satisfied होता है, जर आप देखिए, मान देखिए, हम लोग 3 और 2 के बीच में minus लगाया है, तो इसका result तो इक natural number आगी, लेकिन अगर इसी को हम लोग ultra कर देखिए, 2 और 3 के बीच में minus लगाते हैं, तो इसका result आ रहा है, हम minus लिए, लेकिन वो set n का विंबर नहीं है, और देर्फोर minus, जो sign है minus, is not a binary operation, not a binary operation, अब देखिए, अगर हम लोग minus लिए बात करें, और set को ही change कर देते हैं, integer का set ले लेते हैं, तो क्या यह binary operation हो जाएगा, चलिए इसके बाल में, integer का set लेते हैं, अब यहाँ पर आप कोई भी दो integer ले ले लिए, a और b अगर हम लोगों कोई भी दो integer ले ले लेंगे, और उसका for all a, b belongs to i, और हम लोगों की a और b के बीच में minus लगाते हैं, तो दो integer का difference आएगा, वो भी एक integer ही होता है, यह जरूर ब्लाउंस करेगा, आई में, तो इसका मतलब minus जो है, वो एक binary operation हो जाएगा, कि सेट के लिए होगा, integer के सेट के लिए, लेकिन यह जो minus है, वो natural number के set में binary operation नहीं था क्योंकि दो natural number का difference आ रहा था, minus करने के बाद जो result आ रहा था, वो natural number के set में ब्लाउंग नहीं कर रहा था, तो minus is not a binary operation on the set, but minus is a binary operation on the set आई, तो एक ही चीज़े minus ही है, लेकिन वो अलग-अलग set में, एक में binary operation है और एक में नहीं है, तो ऐसा हो सकता है, कोई भी symbol या कोई भ multiplication की बात करों, क्या multiplication इसका binary operation है, आई सेंट में, देखिए, कोई भी दो natural number को आप लेगे, कि दो integer को लेगे, for all a, b belongs to i, आप दो में integer को multiply करते हैं, तो वो एक unique आता है, वो भी i का ही member आता है, तो therefore multiplication is या binary operation on the set आई, तो इस तरीके से आप यहां पर देख रहे हैं, कि difference भी binary operation हो गया, multiplication भी binary operation हो गया, set i में, प्लस भी binary operation हो जाए रहे, for all a, b belongs to i, आपको कोई भी दो integer का sum करेंगे, तो एक integer ही आएगा, तो प्लस भी binary operation हो गया, तो एक set में कई एक binary operation defined कर सकते हैं, आप definition पर आएए, तो definition में आप जाते हैं, कि f कोई function है, जो s cross s से s में अगर function defined होता है, तो इसी function को हम रूप binary operation करते हैं, तो जितना function defined हो सकता है, उतना binary operation हो सकता है, तो यह जो आप लोग चार बेसिक binary operation के बारे में जान रहे हैं, प्लस मानस या मर्टिप्लिकेसर या डिविजन, यह ज़रूरे नहीं कि यह चार्जी हो, किसी दूसरे तरीके से भी define कर सकते हैं, जैसे suppose कीजिए, हम लोग एक national number का set लेते हैं, सारा natural number 1, 2, 3, 4, 5, जितना भी natural number है, सारा concept ले लेते हैं, और इस तरीके से binary operation define करते हैं, यह star b is equal to a b, a to the power b, सब कुछ की जिए a to the power b, अगर इसका बालो में कानना है तो to the power 3, निश्यत रुप से यह b जो है, तो इस तरीके से भी डिफाइंट करें तो यह भी एक binary operation होगी है, तो आप देख सकते हैं, इस तरीके से कई एक binary operation define किया जा सकता है किसी statement, तो friends इस binary operation का जरूत जो है, वो model algebra में भी group ring वागरा में भी पड़ता है, तो इसका use करेंगे हम लोग, मैं आगे जो है, वो ring के बारे में एक स्रीज स्टार्ट कर रहा हूँ, मैं यूट्यूब के चैनल में इसका upload करूँगा, तो आप उसको देखते रहे, और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये, तो आप जिरूद सब्सक्राइब कर लिजे, नीचे आप देख रहे है, इस goal symbol आ रहा है, उसको आप टच कीजिए, आप सब्सक्राइब कर आप लिजे उसको और इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत दिन ल्याट है।